नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं कक्षा आठवीं प्रथम सत्रांत पेपर, विषय हिंदी, कुल अंक पचास। चलिए शुरू करते हैं आज का पेपर। विभाग क्रमांक एक, जो कि गद्य विभाग है, कुल अंक सोलह। प्रश्न क्रमांक एक, अ, निम्नलिखित पठित परिच्छेद पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ कीजिए। इसमें सबसे पहले हमें जो गद्य विभाग दिया गया है वह हम पढ़ लेते हैं। एक राजा था, उसे चार बेटियां थीं। राजा ने सोचा कि इन चारों में से जो सबसे बुद्धिमान होगी उसे ही राजपाट सौंपूंगा। इसका फैसला कैसे हो, वह सोचने लगा। अंत में उसे एक उपाय सूझ गया। उसने एक दिन चार बेटियों को अपने पास बुलाया, सभी को गेहूं के सौ दाने दिए और कहा, इसे तुम अपने पास रखो, पाँच साल बाद मैं जब उन्हें मांगूंगा तब तुम मुझे वापस कर देना। गेहूं के दाने को लेकर चारों बहनें अपने अपने कमरे में लौट गईं। बड़ी बहन ने उस दाने को खिड़की के बाहर फेंक दिया। उसने सोचा, आज से पाँच साल बाद पिताजी के पिताजी को गेहूं के दानों को याद क्या रहेगी, और जो याद भी रहेगी तो क्या हुआ, भंडार से लाकर दे दूंगी। दूसरी बहन ने दानों को चांदी के एक डब्बे में डालकर उसे मखमल के थैले में बंद करके सुरक्षा से अपनी संकुचित में डाल दिया। सोचा, पाँच साल बाद जब पिताजी ये दाने मांगेंगे तब उसे वापस कर दूंगी। तीसरी बहन सोचती है कि इस दाने का क्या करूं। चौथी बहन छोटी बहन बच्ची थी, शरारतें करना उसे पसंद था। उसे गेहूं के भुने हुए दाने पसंद थे। उसने दाने भुनवा कर खा डाले और खेल में मग्न हो गई। कृति क्रमांक एक, आकृति पूर्ण कीजिए। राजा ने चारों बेटियों को बुलाकर, तो चारों बेटियों को बुलाकर क्या किया? उत्तर एक, सभी को सौ सौ गेहूं के दाने दिए और दो, पाँच साल बाद मैं तुम्हें मांगूंगा यह बताया। उसके बाद कृति क्रमांक दो, सही विकल्प चुनकर वाक्य फिर से लिखिए। एक, इसे तुम अपने पास रखो, डैश साल के बाद मैं तुम्हें इसे मांगूंगा। चार सात पाँच। उत्तर, पाँच साल के बाद मैं तुम्हें इसे मांगूंगा। दो, गेहूं के दाने लेकर चारों बहनें अपने अपने डैश में लौट आई। महल, कमरे, किले। उत्तर दो, कमरे में लौट आई। दो, निम्नलिखित वाक्यों को उचित घटनाक्रम वाक्य में फिर से लिखिए। देखिए कुल यहाँ पर हमें कितने तो चार वाक्य दिए गए हैं। तीसरी बहन सोचती ही रही रही कि इसका क्या करूं। दो, चौथी बहन छोटी बहन तनिक बच्ची थी। तीन, अंत में उसे एक उपाय सूझ गया। और चार, उसने दानों को भुना कर खा लिया।
इसमें सबसे पहले क्या आएगा, तो अंत में उसे एक उपाय सूझा, यह आएगा एक नंबर। फिर उसके बाद तीसरी बहन सोचती रही कि इसका मैं क्या करूं। चौथी बहन छोटी बच्ची, तनिक बच्ची थी, उसने दानों को भुनाकर खा डाला। तो तीन, एक, दो और चार, इस प्रकार इसका उचित क्रम आएगा। इसके पश्चात तीन, कृति संबंध शब्द संपदा। एक, निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए, राजा और दूसरा फैसला। तो उत्तर राजा, इसका उत्तर हो जाएगा महाराज या जनक। फैसला, उत्तर निर्णय। निम्नलिखित शब्दों को लिंग भेद बदलकर लिखिए। डिब्बी, उत्तर डब्बा। बुद्धिमत्ती, उत्तर उत्तर बुद्धिमत्ता। कृति क्रमांक चार, स्वमत अभिव्यक्ति। बुद्धिमान शासक शासक के शासन में प्रजा सुखी रहे, इस विषय पर अपने विचार लिखें। उत्तर, राजा को जनक कहा जाता है। जनक इसलिए कहते हैं कि वह जनता का हित चाहते हैं और जिस राज्य में जनता सुखी रहती है वह राज्य बहुत अधिक सुखकर होता है और पूरे जोरों शोरों से वह राजा भी सुखी रहता है। और राजा का प्रथम कर्तव्य यही है कि वह अपनी प्रजा को सुखी देखे और उसे वैसा ही करना चाहिए। दोस्तों, यह स्वमत अभिव्यक्ति हर कोई अपने अपने विचार से अलग-अलग लिख सकता है। नेक्स्ट, आ निम्नलिखित पठित परिच्छेद पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ पूर्ण कीजिए। सुबह का समय था। मैं डॉक्टर राजकुमार वर्मा जी के प्रयाग स्टेशन में स्थित निवास मधुबन की ओर पूरी रफ्तार से चले जा रहा था, क्योंकि दस बजे उनसे मिलने का समय तय था। वैसे तो मैंने डॉक्टर साहब को विभिन्न उत्सवों, संगोष्ठियों एवं सम्मेलनों में देखा था, परंतु इतने निकट से मुलाकात करने का मेरा पहला अवसर था। मेरे दिमाग में विभिन्न विचारों का ज्वार उठ रहा था। कैसे होंगे डॉक्टर साहब, कैसा होगा उनका व्यवहार, उस साहित्य मनीषी का आदि, इस तमाम उठते बैठते विचारों को मैंने उनके निवासस्थान मधुबन में प्रवेश किया। काफ़ी साहस करके दरवाजे की घंटी बजाई और निकला और पूछा, क्या आप अनुराग जी हैं? मैंने सिर्फ हाँ कहा। मैंने उसे उसने मुझे ड्राइंग रूम में बिठाया और यह कहते हुए चला गया कि डॉक्टर साहब आ रहे हैं। इतने में डॉक्टर साहब आ गए। अनुराग जी, कैसे आना हुआ? आते ही उन्होंने पूछा। मैंने कहा, डॉक्टर साहब कुछ प्रसंग है आपके जीवन से संबंधित, उनको उनसे आपको जो महत्वपूर्ण प्रेरणाएं मिली उन्हें जान जानकारी के हेतु आया हूँ। कृति क्रमांक एक, आकृति पूर्ण कीजिए। पहला, डॉक्टर लेखक ने डॉक्टर रामकुमार को कहाँ देखा था? उत्तर, विभिन्न उत्सवों में और सम्मेलनों में। कृति क्रमांक दो, उत्तर लिखिए। एक, लेखक के दिमाग में उठने वाले विचार कैसे होंगे डॉक्टर साहब, कैसा होगा उनका व्यवहार। दो, डॉक्टर रामकुमार यहाँ रहते थे, शहर और निवास स्थान। उत्तर, शहर प्रयाग, निवास स्थान मधुबन। कृति क्रमांक तीन, शब्द संपदा। एक, निम्नलिखित शब्दों को प्रत्यय में जोड़कर नए शब्द बनाओ। व्यवहार और विचार। उत्तर, व्यवहार का हो जाएगा अव्यवहार और विचार का हो जाएगा वैचारिक। दो, परिच्छेद में प्रयुक्त उपसर्गयुक्त शब्द ढूंढकर लिखिए। तीन, निम्नलिखित विराम चिन्ह के नाम लिखिए। पहला प्रश्न चिन्ह और दूसरा अवतरण चिन्ह। कृति क्रमांक चार, स्वमत अभिव्यक्ति। उत्तम साहित्य के लिए संगोष्ठी एवं सम्मेलनों की आवश्यकता, इस विषय पर अपने विचार 25 से 30 शब्द में लिखिए। उत्तर, अगर दो लेखक एकत्र आते हैं तो उनका विचार से अधिक प्रेरणाएं उत्पन्न होती है, जिससे वह अधिक ऊंचे स्तर पर लिखान कर सकते हैं। और ऐसे ही लेखक साहित्यिक, अगर कोई साहित्य सम्मेलन आयोजित किया गया तो उसमें वह एकत्र आते हैं और अपने विचार विमर्श करते हैं ताकि उन्हें नए नए कल्पनाएं सूझे और नए नए लेखन को प्रेरणा मिले। और जो नए लेखक लेते हैं वह नए लेखक, जो पुराने लेखक आदि एवं जो महान एवं उच्च दर्जे के लेखक होते हैं, उनके विचारों से अपने कुछ विचारों के शामिल करते हैं और नए लेखन की प्रेरणा उन्हें सूझती है। विभाग क्रमांक दो, पद्य विभाग, कुल अंक बारह, प्रश्न क्रमांक दो क, निम्नलिखित पठित पद्यांश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ पूर्ण कीजिए। हे मातृभूमि, तेरे चरणों में शीश नमाऊँ, मैं भक्ति लेट अपनी तेरी शरण में लाऊं। माथे पे तू हो चंदन, छाती पे तू हो माला, जीवा पे गीत हो तू मेरे, तेरे ही नाम गाऊं। जिससे सपूत उपजे श्री राम कृष्ण जैसे, उस धूल धूल को मैं तेरी निज शीश पे चढ़ाऊं। माई समुद्र जिसकी पदरज को नित्य धोकर करता प्रमाण तुझको, वे चरण में दबाऊं। कृति क्रमांक एक, आकृति पूर्ण कीजिए। पद्यांश में उल्लेखित दो महान पौराणिक चरित्र हिंदू धर्म के लोग भगवान के रूप जिनकी पूजा करते हैं वह बताइए। उत्तर, राम और कृष्ण। दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक शब्द में। एक, कवि की जीवा पर इसके गीत हो। उत्तर, मातृभूमि, मातृभूमि के सपूत। उत्तर, तो मातृभूमि के सुपुत्र राम कृष्ण। तीन, मातृभूमि के चरणों में इसे नवाना है। उत्तर शीश। मातृभूमि के चरणों में शीश नवाना है। चार, मातृभूमि कवि के माथे पर यह है। मातृभूमि कवि के माथे पर चंदन है। कृति क्रमांक दो, शब्द संपदा। निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखिए। नवाना, उत्तर झुकाना, रज, उत्तर नित्य। कृति क्रमांक तीन, स्वमत अभिव्यक्ति। मातृभूमि की सेवा में ही जीवन अर्पण करना प्रत्येक मनुष्य का कर्तव्य है। कथन पर अपने विचार 25 से 30 शब्दों में लिखिए। दोस्तों, यह स्वमत अभिव्यक्ति आप अपने मन से लिख सकते हैं। इसमें आप बता सकते हैं कि किस प्रकार मातृभूमि के हम पर उपकार है और वह उपकार हमें किस तरह निभाने चाहिए, तो उसके लिए हम क्या-क्या कर्तव्य कर सकते हैं, यह हमें इस पर बताना है। नेक्स्ट, निम्नलिखित पठित पद्यांश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ पूर्ण कीजिए। बदला बदला सा मौसम है, बदले से लगते हैं सुर, दीदा फाड़े शहर देखता, गांव देखता टुकुर टुकुर, तिल रखने की जगह नहीं, शहर ठसाठस भरे हुए, उधर गांव में पीपल के हैं सारे पत्ते झरे हुए, मेट्रो के खंभे के नीचे राजा गुजारे प्रेम सुर, दीदा फाड़े शहर देखता, गांव देखता टुकुर टुकुर, इधर शहर में सारा आलम आँख खुली बस दौड़ रहा। कृति क्रमांक एक, आकृति पूर्ण कीजिए। गांव का देखना और शहर का देखना। उत्तर, गांव का देखना तो गांव देखता टुकुर टुकुर और शहर का देखता शहर देखता दीदा फाड़े। कृति क्रमांक दो, उचित जोड़ियां मिलाओ। एक मेट्रो, शहर और पीपल गांव। इसके पश्चात दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पत्ते झरा हुआ वृक्ष, तो उत्तर पीपल का वृक्ष जिसके पत्ते झरे हुए हैं। इसके पश्चात दो, जहाँ तिल रखने की जगह नहीं है, उत्तर शहर। कृति क्रमांक तीन, शब्द संपदा। निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। एक रात, दो नीचे। उत्तर रात, उसका हो जाएगा दिन और नीचे, इसका उत्तर हो जाएगा ऊपर। कृति क्रमांक तीन, स्वमत अभिव्यक्ति। भारतीय संस्कृति के दर्शन देहातों में होते हैं, इस विषय पर अपने विचार 25 से 30 शब्दों में लिखिए। दोस्तों, यहाँ पर भारतीय संस्कृति के देहात, देहात मतलब क्या, तो अपने गांव के तरफ जो कि भारतीय संस्कृति के दर्शन होते हैं, यह हमें लिखना है। शहरों में अभी पूरे शहर कैसे खचाखच पूरी तरह से भरे हुए हैं, पर गांव में अभी भी जो है कि हमारी संस्कृति को जपते हैं, इस विषय पर विचार हमें यहाँ पे प्रस्तुत करने हैं।
विभाग क्रमांक तीन, भाषा अध्ययन, व्याकरण विभाग, कुल अंक दस। प्रश्न क्रमांक तीन, सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ कीजिए। एक, निम्नलिखित वाक्यों में से रेखांकित शब्दों के भेद पहचान कर लिखिए। हिमालय श्रेष्ठ पर्वत है। तो उत्तर, हिमालय इसका हो जाएगा नाम। और दो, रमेश दूध पीता है तो इसका हो जाएगा दूध सामान्य नाम। दो, निम्नलिखित वाक्यों में से रेखांकित सर्वनामों का शब्दों को भेद पहचान कर लिखिए। मैंने। उत्तर। दो, बाहर कोई है। उत्तर। तीन, निम्नलिखित वाक्यों में से रेखांकित विशेषणों विशेषणों शब्द भेद पहचान कर लिखिए। सीता सुंदर लड़की है। उत्तर, गुण विशेषण। दो, मेरा कक्षा में पहला नंबर आया। उत्तर, संख्या विशेषण। चार, निम्नलिखित विराम चिन्हों के नाम लिखिए। पहला, अवतरण चिन्ह। दूसरा, पूर्ण विराम चिन्ह। पाँच, शब्द समूह के लिए शब्द लिखिए जिसकी तुलना न हो सके, वह अतुलनीय। छः, निम्नलिखित अधिरेखांकित अव्यय के भेद पहचान कर लिखिए कोई एक। मैं कल गांव में था, तो यहाँ पर हमें गांव का भेद पहचान कर लिखना है। और दो, रमेश और महेश मित्र हैं। सात, निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ वाक्य में प्रयोग कीजिए। चक्कर में पड़ना, अर्थ कुछ न सूझना। इतना बड़ा शहर देखकर राम चक्कर में पड़ गया। गले लगना, अर्थ मिलना। रमेश और सुरेश दो भाई एक साल से बिछड़े हुए थे, वह मिलते ही एक दूसरे के गले लग गए। विभाग क्रमांक चार, रचना विभाग, उपयोजित लेखन, कुल अंक बारह। प्रश्न क्रमांक चार, निम्नलिखित पत्र का प्रारूप तैयार कीजिए। दो सौ बावन सोमवार पेठ कराड़ से नितिन कल्पना भागवत अपने मित्र के जन्मदिन पर बधाई देते हुए पत्र लिखता है या लिखती है। अथवा आदित्य सदन इंदिरा नगर कस्तूरबा गांधी मार्ग औरंगाबाद से Aditya Borkar police inspector police station Shivajinagar Aurangabad चार सौ इकतीस जीरो जीरो एक को लाउड स्पीकरों की शोर होने वाले परेशानियों की शिकायत करते हुए पत्र लिखता है। प्रश्न क्रमांक पाँच, निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर सत्तर से अस्सी शब्दों में कहानी लिखकर उसे उचित शीर्षक दीजिए तथा लिखिए। एक बूढ़ा किसान, तीन आलसी लड़के, किसान का मृत्यु, किसान का लड़कों को बुलाना, अपने खेत में एक खजाना गड़ा हुआ, किसान की मृत्यु, लड़कों का सारा खेल सारा खेत खोद डालना, वर्षा, अच्छी फसल, लड़कों को हर शहर खजाना मिलना और सीख। अथवा निम्नलिखित जानकारी के विज्ञापन तैयार कीजिए। सिरमौर छाते, धूप से रक्षा, बरसात में सुरक्षा, मजबूत रंग बिरंगी।
तथा प्रश्न क्रमांक छः, निबंध लेखन निम्नलिखित विषयों में से एक विषय पर निबंध लेखन कीजिए। एक, मेरे प्रिय अध्यापक यदि पंख होते तो। तीन, एक भूकंप पीड़ित की आत्मकथा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही नए नए वीडियो के लिए।